कि छादी का बंधन होता ही कमाल का है और शादी के बाद जीवन में ना कई फेर बदल होते हैं ना सिर्फ लड़का लड़की के लेकिन उनके इर्दगेर्द रहे रहे लोगों के भी अब पटियाला बेब्स में मिनी को भी अकेला पन कहीं न कहीं खटकने लगा है जेहां जो बाते वो बेधड़क अपनी मां से शेयर करते थी, आज अपनी डाइरी से शेयर कर रही है. इमीनी की बेप्स अब मिसिस बबिता हनुमान सिंग हो गई है और हम सब ये जानते हैं कि मीनी नहीं अपने बेप्स की दूसरी शादी करवाई है. फिर शादी होने के बाद आखिर ऐसी कौन सी बात हो गई कि हनुमान सिंग, बबिता और मीनी इन तीनों के चेहरे का रंग उड़ गया. इसा कुछ हो गया, ऐसी कोई मिसन्डिस्टाणिंग हो गई है जो हनुमान अंकल ने कुछ अइसा पहले हिसे मीनी रहू अपनी जगह गई है, लेकिन वह भी अपनी जगहा करेक्ट है, मिनी भी अपनी जगहा करेक्ट है. मिसंदेसांडिंग हो गई है थोड़ी सी एंड चीशी जिस फिल्स तो राइट इन डाइडी वो खोड़ी थोड़ा पीछे हो रही है ताकि बेवज़र हनुमान अंकल एक नहीं जरूरी शुरू कर सके उनके रिलेशन को और टाइम दे सके अब दरसल लगता है बबिता की शादी हो गई है तो मीनी खुद को अकेला महसूस कर रही है अब मीनी जानती है कि बबिता हनुमान सिंके साथ रहेगी तो उसे अपने कमरे में अकेली ही रहना पड़ेगा उसे आदत तो है नहीं अकेले रहने की इसलिए आज वो बड़े दिनों बाद अपनी डाइरी लिख रही है उस डाइरी में वो सब कुछ बया कर रही है जो उसके दिल ने महसूस किया है मिनी अक्चिली हाफ गिल्ट में ही है उसे लग रहा है मेरी वज़े से सब कुछ हो रहा है मेरी वज़े से बेप जूपर आ गई है सोने तो वो हाफ गिल्ट में है हाफ गिल्ट में है हाफ अक्वर्ड है कि मैं इसके बार में पूछो भी कैसे तो वो कहीना कहीं स्टक है, कहीना कहीं गिल्टी भी फील कर रही है और इसलिए वापस वो खुद बे खुद पीछे होती जा रही है ताकि दोनों को थोड़ा और स्पेस मिल सके, दोनों को थोड़ा और टाइम मिल सके दूसरे के साथ अब वैसे तो मिनी एक समझदार वीटिया है वो खुद ही बबीता और हनुमान के बने इस नए रिष्टे को थोड़ा समय देना चाहती है जिसके लिए उसे बबीता से थोड़ा दूर होना पड़ेगा जो कि मिनी के लिए बहुत ही मुश्किल है फिर मुंबई से कलीम सल्मानी के साथ एबिपी न्यूज रिपोर्ट ये है एबिपी न्यूज आपको रखे आगे